चलिए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि लोक का विलोम शब्द क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको लोक के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप लोक के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम लोक के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि लोक का विलोम शब्द परलोक होता है, यानी दोस्तों लोक का विलोम शब्द परलोक होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि लोक का विलोम शब्द परलोक होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लोक का अर्थ क्या है और परलोक का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि लोक का अर्थ क्या होता है। दोस्तों लोक का हिंदी में अर्थ होता है जगह या संसार, यानी जिसे हम संसार कहते हैं वही लोक है। और वहीं पर अगर हम परलोक के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों परलोक का हिंदी में अर्थ होता है दूसरा लोक या स्वर्ग, यानी जो इस पृथ्वी से अलग जगह होती है यानी दूसरा लोक, तो उसे परलोक कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों अब आपने यह समझा कि लोक का अर्थ क्या है और परलोक का अर्थ क्या है, तो आप अब यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि lok ka vilom Shabd kya hoga है। तो आइए दोस्तों अपन एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि lok ka vilom Shabd kya hoga है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार लोक का विलोम शब्द परलोक होता है, यानी दोस्तों लोक का विलोम शब्द परलोक होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि लोक का विलोम शब्द परलोक होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।